गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। बेटा, आज हम लोग जो आपकी मैथ्स की स्तर वन की worksheet की बुक है ना, स्तर वन की, ठीक है, उसकी डे थर्ड और फोर्थ की एक्टिविटी करने जा रहे हैं। तो चलिए पढ़ते हैं। इसमें पहला प्रश्न आपको दिया गया है, संख्याओं के अनुसार दी गई आकृति से मिलान करें। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे आपको कुछ संख्याएँ दी गई हैं, जैसे कि दो, चार, आठ, छः, तीन। अब आपको यहाँ गिन के उन आकृतियों से मिलाना है जिसमें इतने हो, जैसे कि कितने गिनिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। कितने हैं? आठ। तो आप इसको आठ से मिला दीजिए। ठीक है, अगला चलते हैं, गिनिए कितना है, एक, दो, तीन। तो आप इसको तीन से मिला दीजिए, ये लीजिए। ठीक है, नेक्स्ट गिनिए जरा कितने हैं, तो देखिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, कितने हैं? छः। तो इसको छः से मिला दीजिए। नेक्स्ट गिनिए कितने हैं, एक, दो, तो इसको दो से मिला दीजिए। ठीक है, नेक्स्ट गिनिए कितने हैं, तो देखिए एक, दो, तीन, चार, तो इसको चार से मिला दीजिए। है सिंपल, कर लेंगे। चलिए आगे चलते हैं। अगला प्रश्न आपको दिया गया है, दिए गए चित्रों को गिनकर सही संख्या पर गोला लगाइए। तो देखिए कितने हैं, गिनिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, तो आठ पर गोला लगा लीजिए। गिनिए एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो छः पर गोला लगा लीजिए। एक, दो, तीन, चार, पाँच, तो पाँच पर गोला लगा लीजिए। कर लेंगे। तो इस तरह से ये डे वन की एक्टिविटी, डे थर्ड की एक्टिविटी होती है और हम ये डे फोर पे आ गए। तो देखिए यहाँ लिखा है नंबर तीन पे, चिन्हों को समझते हुए हल करें। तो देखिए ये किसका निशान है, प्लस का, जरा जोड़ लीजिए। ये है छः, छः में तीन जोड़ेंगे तो कितना होगा, नौ। मैंने आपको बताया था कल जोड़ के। इसी तरह से देखिए कितना है, सात, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, सात में एक जोड़ेंगे कितना हो जाएगा, आठ। ठीक है, इसी तरह से देखिए ये भी जोड़ने वाले ही सवाल है। देखिए पाँच और चार कितना होगा, नौ, गिन लीजिएगा। पाँच और तीन कितना होगा, आठ। मैंने आपको सिखाया था, डंडे खींच लीजिए, ये पांच डंडे खींचिए, ये तीन डंडे खींचिए और जोड़ लीजिए, पाँच और तीन आठ हो गए, है ना। लेकिन अब नेक्स्ट आपको देखिए यहाँ दिए गए हैं माइनस करने के लिए। तो देखिए सात डंडे पहले बनेंगे, सात डंडे, उसमें से पांच को हम काट देंगे। तो देखिए पांच हमने काट दिए, तो कितने बचे, दो। ऐसे ही हमारे पास देखिए आठ तितलियां हैं, गिन लीजिए, उसमें से हमने तीन तितलियों को काट दिया, अब हमारे पास कितनी तितलियां बची, पांच। ऐसे मान लीजिए हमारे पास छह डंडे हैं, ठीक है, छह डंडों में से हमने दो डंडे काट दिए तो कितने डंडे बचे? एक, दो, तीन, चार तो हम चार लिख देंगे। ऐसे मान लिया हमारे पास आठ डंडे हैं तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ। ठीक है, अब आठ डंडों में से हमें कितने काटना है? दो तो हमने दो डंडे काट दिए। तो अब ज़रा बताइए कितने बचे? तो देखिए, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः तो कितने डंडे बचे? छः। ठीक है ना? कर लीजिएगा। चलिए आगे चलते हैं। यहाँ देखिए प्रश्न नंबर पाँच में आपको दिया गया है, राहुल के पास नौ रुपए थे। तो अब राहुल के पास कितने रुपए थे? नौ रुपए। यदि उसने तीन रुपए एक गुब्बारा, तीन रुपए का एक गुब्बारा लिया तो बताइए कि अब राहुल के पास कितने रुपए बचे? अब उसने तीन रुपए का एक गुब्बारा खरीद लिया तो यानी तीन रुपए उसने गुब्बारे वाले को दे दिए। अब उसके पास कितने रुपए बचे? तो अगर हम यहाँ नाइन स्टिक्स बनाए, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ठीक है। और उसने गुब्बारा खरीदा तीन रुपए का, तो तीन स्टिक्स हम हटा दें। अब देखिए कितने बचे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो कितने बचे? छः। ठीक है। ऐसे देखिए यहाँ लिखा है, कमला ने पाँच रुपए की एक कलम और तीन रुपए की एक पेंसिल खरीदी। पाँच का पेन खरीदा, ठीक है, और तीन की पेंसिल खरीदी। बताइए कमला ने कुल कितने रुपए खर्च किए? तो आप प्लस कर लेंगे तो ये एट हो जाएगा, है ना सिंपल। तो आप लोग इसे आसानी से कर सकते हैं। तो देखिए आपका यहाँ पे आज हमारा डे थ्री और फोर कंप्लीट होता है। नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे डे फाइव और डे सिक्स के साथ। चलिए तो आज की वीडियो को हम यहीं ख़त्म करते हैं। Thank you for watching.